जातिवादी उत्पीड़न के इतिहास की बात होने पर एक किस्सा अक्सर सामने आता है जो बताता है कि अतीत में एक दौर ऐसा था जब शूद्रों के गले में हांडी और कमर पर झाड़ू बंधी होती थी। वे थूकें तो हांडी में ताकि उनके मुंह से निकला थूक जमीन पर न गिरे। वे चलें तो पीछे बंधी झाड़ू उनके पैरों के निशान भी मिटाती जाए। वे इस हद दर्जे के अछूत थे कि उनके पैरों के निशान भी जमीन को अपवित्र कर देंगे, ऐसा माना जाता था। यकीनन ये बहुत घटियापन है कि कोई किसी व्यक्ति के साथ ऐसा व्यवहार करे। तो जब इस घटियापन के दोषियों को खोजने का प्रयास किया तो बताया गया कि यह सब आज से करीब 200 साल पहले होता था और महाराष्ट्र का पेशवा बाजीराव द्वितीय, जो कि ब्राह्मण जाति से था, वो अपने राज्य के शूद्रों और विशेषकर महारों के साथ ऐसा करवाता था। यकीनन यह बहुत ही अमानवीय और घटिया व्यवहार है और इसकी निंदा होनी ही चाहिए। लेकिन कुछ दलितवादी लोग इस किस्से को सुनाकर पूरे Hindu धर्म को कोसने लगते हैं, जो कि बहुत गलत है। यह ऐसा ही है कि किसी दुष्ट पुलिस अधिकारी के क्रूर व्यवहार पर आप देश के लोकतंत्र और संविधान को कोसने लगे। जिसका दोष है उसको कोसिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पूरे धर्म और उसके पूरे समाज को कोसना कहीं से भी तर्कसंगत नहीं है। लेकिन बात इतनी ही हो तो भी ठीक है। ऐसे लोगों से जब इस किस्से की सत्यता के प्रमाण पूछे जाएं तो सब चुप हो जाते हैं, अनर्गल बहस करने लगते हैं, लेकिन कोई प्रमाण नहीं देते। जिस पेशवा बाजीराव के दौर में इस अमानवीय अत्याचार के होने की बात की जाती है, वो सत्रह सौ छियानवे से लेकर अठारह सौ अठारह तक पेशवा रहा। यह वो दौर है जब अंग्रेज भी भारत आ चुके थे, उनसे हारकर ही बाजीराव पेशवा द्वितीय की पेशवाई खत्म हुई थी। तो अगर उस समय ऐसा हांडी झाड़ू वाला अत्याचार होता था तो कैसे पता चला? क्या पेशवा के किसी दस्तावेज में इस बात का जिक्र है? नहीं है। इन पेशवा के ऊपर छत्रपति होते थे, तो क्या छत्रपति के किसी दस्तावेज में इसका जिक्र है? नहीं है। उस समय के किसी इतिहासकार या रचनाकार ने इसका जिक्र किया? नहीं किया। किसी विदेशी यात्री ने किया? नहीं किया। मतलब उस दौर के किसी दस्तावेज में इसका उल्लेख नहीं मिलता, यहां तक कि अंग्रेजों ने भी ऐसी किसी बात का जिक्र अपने दस्तावेजों में नहीं किया। जबकि अगर अंग्रेजी रिकॉर्ड में ऐसा किस्सा मिल भी जाता तो भी ज्यादा भरोसा करने लायक नहीं होता, क्योंकि खुद को महान और विपक्षी को दुष्ट दिखाने के लिए अंग्रेज कई झूठे किस्से गढ़ दिया करते थे। जैसे भगत सिंह को आतंकी बताने के लिए उन पर भी अंग्रेजों ने झूठे आरोप मढ़े थे, ऐसा अक्सर वे करते थे। किंतु शातिर अंग्रेजों ने भी इतनी शातिरता नहीं की कि जातिगत उत्पीड़न दर्शाने के लिए हांडी झाड़ू जैसा कोई किस्सा गढ़ दें।
अगर सच में पेशवा बाजीराव द्वितीय के समय ऐसा हो रहा था तो भले ही कोई और इसे दर्ज करता न करता, अंग्रेज जरूर करते। अपने दुश्मन पेशवा बाजीराव को विलेन साबित करने के लिए, अपनी डिवाइड एंड रूल पॉलिसी के तहत हिंदुओं में जातिगत फूट डालने के लिए, Hindu धर्म को अन्यायकारी बताकर हिंदुओं का धर्म परिवर्तन कराने के लिए वे इसका खूब प्रचार करते, उनके कई सारे मसले इससे सिद्ध होते। लेकिन उन्होंने ऐसी एक भी घटना का जिक्र नहीं किया, जो कि इसी ओर इशारा करता है कि उस समय ऐसी कोई घटना घटित नहीं हो रही थी। तो यदि कहीं कोई प्रमाण नहीं है, कोई ऐतिहासिक रिकॉर्ड नहीं है, तो फिर यह किस्सा आया कहाँ से? तो बहुत खोजा, इसकी सत्यता के प्रमाण जानने की बहुत कोशिश की, लेकिन नहीं मिले। बस इतना पता चला कि इस मिथक को डॉक्टर अंबेडकर ने शुरू किया था। भीमा कोरेगांव को लेकर अंबेडकर ने जब यह दावा किया, इस पर विवाद हुआ और जब अंबेडकर से पूछा गया कि उनको कैसे पता चला कि उनसे सौ साल पहले ऐसा अत्याचार हुआ था, इसके क्या दस्तावेज, क्या प्रमाण उनको मिल गए हैं, वो बताएं, तो इसका वे कभी कोई संतोषजनक जवाब नहीं दे पाए। उन्होंने कभी कोई प्रमाण प्रस्तुत नहीं किया। यानी यह पूरी कहानी डॉक्टर अंबेडकर की कपोल कल्पना थी, जो उन्होंने 1818 के भीमा कोरेगांव में हुए अंग्रेज वर्सेस मराठा युद्ध को ब्राह्मण वर्सेस दलित युद्ध दर्शाने के लिए रची थी। यह भीमा कोरेगांव का युद्ध क्या था, क्यों हुआ, इसके विषय में हम बाद में चर्चा कर लेंगे, लेकिन फिलहाल हम हांडी झाड़ू के इस मिथक की ही बात पूरी कर लेते हैं। तो इस किस्से के सच होने का तो कोई प्रमाण हमें नहीं मिला, लेकिन उस दौर के जो विवरण हमारे पास हैं उनके आधार पर यह समझने की कोशिश करेंगे कि क्या उस समय ऐसा शोषण होना संभव था, क्या कोई जाति ऐसा अत्याचार सह सकती थी और क्या पेशवा ऐसा अत्याचार कर सकता था। तो शुरुआत करते हैं पेशवा बाजीराव द्वितीय से, जो कि इस किस्से का मेन विलेन बनाया गया है। तो सबसे पहला सवाल तो यह उठेगा कि पेशवा को आखिर ऐसी क्या खुन्नस थी महारों से या शूद्रों से जो वो उन पर ऐसा अत्याचार करना चाहेगा। इसका कोई वाजिब जवाब नहीं मिलता। कुतर्क किए जाते हैं कि वो ब्राह्मण था इसलिए उसे शूद्रों से नफरत थी, जबकि इतिहास में ऐसा कोई प्रमाण नहीं है कि ब्राह्मणों को शूद्रों से या अन्य किसी जाति से उनकी कोई शत्रुता रही हो या हिंदुओं में इस घोर लेवल का कोई भेदभाव या अत्याचार रहा हो, इस बात का कोई ऐतिहासिक प्रमाण नहीं है। फिर भी मान लेते हैं कि बाजीराव को कोई ऐसी खुन्नस किसी कारणवश हो गई थी, तो सवाल उठेगा कि क्या वो ऐसा करने की शक्ति और सामर्थ्य रखता था। जब आप इतिहास में खोजेंगे तो पाएंगे कि यह बाजीराव द्वितीय कभी भी इतने शक्तिशाली पेशवा नहीं रहे कि चाहकर भी ऐसी तानाशाही कर सकें। पेशवाई भी इन्हें अपने पिता से नहीं मिली, बल्कि मराठा सरदारों की मर्जी से मिली थी। हुआ यह था कि पेशवा नारायण राव की हत्या इनके पिता रघुनाथ राव ने पेशवाई हत्याने के चक्कर में करवा दी और अंग्रेजों की मदद भी ली। पहला आंग्ल मराठा युद्ध भी हुआ, किंतु वे असफल रहे और मराठा सरदारों के एक समूह ने नारायण राव के नवजात बेटे माधवराव द्वितीय को नया पेशवा बना दिया, जिसके बाद से मराठा सरदारों की पकड़ पेशवाई पर मजबूत होती गई और पेशवा बस कठपुतली जैसे हो गए।
अब आता है सत्रह का दौर। सत्रह में पेशवा माधवराव द्वितीय के मरने के बाद मराठा सरदारों ने इन बाजीराव द्वितीय को पेशवा बनाने का निर्णय लिया। बाजीराव पेशवा बन गए, लेकिन इनकी पेशवाई में मराठों में आंतरिक गुटबाजी बहुत बढ़ गई। इससे निपटने और अपनी पेशवाई बचाने के लिए इन्होंने भी अपने पिता की तरह अंग्रेज़ों से मदद ली, जिसके बाद द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध शुरू हो गया। यानी देखा जाए तो बाजीराव कोई बहुत लोकप्रिय, जनप्रिय या सशक्त पेशवा नहीं रहे। वे अपने पूरे शासनकाल में मराठा सरदारों के दबाव से मुक्त होने, षड्यंत्रों व अंदरूनी कलहों से निपटने और अपनी पेशवाई को बचाए रखने की जुगत में ही लगे रहे। तो ऐसा शासक तो चाहकर भी किसी जाति पर ऐसा अत्याचार करने का शौक नहीं पाल सकता। उसे अपने ही बवालों से फुर्सत नहीं मिलती है। वहीं जिस महार जाति पर अत्याचार होने का दावा किया जाता है, वो भी कोई दबी कुचली जाति नहीं थी कि उन पर कोई भी ऐसा जघन्य अत्याचार करे और वो चुपचाप सह लें। यह सुरक्षा से जुड़ी जाति थी, गाँव की सुरक्षा और रखवाली करना इनका जातिगत पेशा रहा था। महार सदियों से सेनाओं में शामिल होते आए थे। मुगल सेना में, मराठा सेना में और ब्रिटिश सेना में भी महार जाति के लोग रहे। अंबेडकर खुद महार जाति से थे, उनके पिता रामजी सकपाल भी ब्रिटिश सेना में थे। तो महार कभी ऐसी कमज़ोर या कायर जाति नहीं रही कि कोई जबरन उनके गले में हांडी और कमर पर झाड़ू लटका दे। तो हांडी झाड़ू का यह किस्सा बस कोरा मिथक भर है, तर्क के आधार पर भी और तथ्य के आधार पर भी। फिर भी बस जातिवादी राजनीति के लिए और हिंदुओं में दरार पैदा करने के लिए ऐसे किस्से सच के तौर पर प्रचारित और प्रसारित किए जाते हैं। इसे सच बताते अनेकों लेख, किताबें, वीडियो और तो और फ़िल्में तक बना दी गईं। कहावत है कि झूठ को सौ बार बोलो तो उसे सच माना जाने लगता है, लेकिन यह झूठ तो लाखों करोड़ों बार बोला गया। नतीजतन बड़े बड़े मीडिया हाउस तक बिना कोई तहकीकात किए, बिना कोई प्रमाण जुटाए इस भ्रम को सत्य की तरह पेश करते रहते हैं। जबकि होना यह चाहिए कि जब भी आप किसी व्यक्ति या समाज के इतना क्रूर और अत्याचारी होने का आरोप लगा रहे हों और जब भी आप किसी समाज पर ऐसे अमानवीय अत्याचार होने का दावा करते हों तो आपके पास उसके बहुत ठोस प्रमाण होने चाहिए। मैंने बहुत खोजे, एक भी नहीं मिला। लेकिन फिर भी जो लोग इस हांडी झाड़ू के किस्से को सही मानते हैं, उनसे मेरा विनम्र निवेदन है कि वे हमें इस किस्से की पुष्टि करते समकालीन प्रमाणों से अवगत करा दें। और जब कोई प्रमाण ना मिले तो कृपया अनर्गल बहस और कुतर्क करने की बजाय थोड़ा अपनी विचारधारा पर चिंतन करिए कि आप खुद को और इस देश के लोगों को किस ओर ले जा रहे हैं। बिना प्रमाण जाने ऐसे किस्सों को सच मानकर भड़कने और भड़काने से पहले यह भी समझ लें कि ऐसे किस्से उन जातियों को भी बदनाम करते हैं जिन्हें आप तथाकथित दलित जातियाँ कहते हैं। क्योंकि यह बहुत अपमानजनक है कि कोई आपके पूर्वजों को इतना कमज़ोर और कायर बताए कि चंद लोग उनके साथ इतना अमानवीय व्यवहार करते थे और वे बहुसंख्यक होकर भी यह सब चुपचाप सहते रहते थे।
एक बात और जान लीजिए, हांडी झाड़ू के इस किस्से को केवल मैं ही झूठा नहीं कह रहा, बल्कि कुछ दलितवादी एजेंडेबाज भी ऐसा कह रहे हैं। जैसे आप दिल्ली यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर राजकुमार के भाषण सुन लीजिए। यह दलितवादी नेता भी अपनी सभाओं में खुलेआम ये कहते हैं कि झाड़ू हांडी का ये किस्सा फर्जी है और इतिहास में इसका कोई वर्णन, कोई प्रमाण हमें नहीं मिलता है। हालाँकि ऐसे दलितवादी इस किस्से को कल्पना तो बताते हैं, लेकिन जातिगत वैमनस्य बढ़ाने की अपनी आदत से बाज नहीं आते और इस कल्पना का ठीकरा भी तथाकथित उच्च जातियों पर फोड़ते हैं, जबकि असलियत यह है कि इसके जन्मदाता उनके खुद के वैचारिक पूर्वज थे। तो हांडी झाड़ू के इस किस्से का सारांश यह है कि आज से सौ साल पहले डॉक्टर अंबेडकर ने अपने हितलाभ के लिए एक मनगढ़ंत किस्सा गढ़ा और फिर समय के साथ एंटी Hindu गैंग ने इसे और बड़ा चढ़ा दिया। किस्सा था कि ब्राह्मण पेशवा ने ऐसा किया, लेकिन एजेंडेबाजों ने तो सभी ब्राह्मणों को इसका दोषी बता दिया। किस्सा था कि बस पेशवा के इलाके में ऐसा हुआ था, लेकिन एजेंडेबाजों ने बना दिया कि पूरे भारत में ऐसा होता था। किस्सा था कि यह अत्याचार पेशवा के शासनकाल में हुआ, जो कि कुछ वर्षों का था, लेकिन एजेंडेबाजों ने बना दिया कि हज़ारों साल ऐसा हुआ। और कोड़ में खाज यह है कि जिस किस्से को एंटी Hindu एजेंडेबाजों ने इतना बढ़ाया चढ़ाया, खुद वो किस्सा ही पूरा फर्जी था। मतलब राई का पहाड़ बनाने वाली कहावत भी इनके आगे छोटी है। यहाँ तो राई भी इन लोगों ने खुद ही बनाई और फिर उसका पहाड़ भी।
बात उठती है कि ये आखिर ये बात आई कहाँ से? तो ऐसा है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इस विषय पर लिखा था और इससे जो है उसमें काफी विवाद हुआ था। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर से पूछा गया कि आपने ये कहाँ से दस्तावेज इकट्ठा किए, कहाँ से आपने रेफरेंस लिया है, आप, आपके पास कहाँ से ये प्रमाण आया, तथ्य कहाँ से आपने दिया, बताइए। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर नहीं बता पाए। वो कहे कि जो है इसके जो दस्तावेज, इसके जो वो होंगे प्रमाण होंगे, ये सब जो है ब्राह्मणों ने नष्ट कर दिया। यह तो मनमाना बात है, ब्राह्मणों ने नष्ट कर दिए तो उसका भी तो आपके पास प्रमाण होना चाहिए कि यह प्रमाण था जिसको ब्राह्मणों ने नष्ट कर दिया, उसका भी बाबा साहब कोई प्रमाण नहीं दे पाए। यशवंत केलकर जी जो थे उन्होंने विवाद किया था तो वो उत्तर वो संतोषजनक नहीं दे पाए, ये कह करके हट गए कि मैं जो है पेपर वालों को क्या जवाब दूं। तो यह बिना प्रमाण के डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने लिख दिया, ये बहुत बड़ी बात है, उनको ऐसा लिखना नहीं चाहिए था।
तो तिलक का एक शिष्य था नचिम केलकर, एनसी केलकर, उसने केसरी नामक तिलक के अखबार में बाबा साहब को खुला चुनौती वाला खत लिखा कि मान लो पेशवा ब्राह्मणों ने अछूतों के गले में हांडी पीछे झाड़ू लटकाया था, तो अंबेडकर, बैरिस्टर अंबेडकर साहब, उसका कोई लेटर आपके पास है, उसका कोई फरमान आपके पास है, कोई सनद आपके पास है, कुछ भी आरोप ब्राह्मणों पर कर रहे हो?
जी।
तो बाबा साहब ने उसको जवाब भेजा और अपने अखबार में रिकॉर्ड में छापा।
वो छापे ना छापे, मगर हमारा कल हमारा इतिहास आने वाली पीढ़ी को मालूम होना चाहिए।
जी।
तो बाबा साहब अंबेडकर ने कहा था कि मैं बुजुर्गों से सुना हुआ हूँ, जो रिटायर्ड मिलिट्री मैन थे, उनके मुंह से मैंने सुना हूँ कि महार लोगों के गले में हांडी और पीछे झाड़ू लटकाया जाता था।
हुँ, हुँ।
कोई भी मिथ समाज में अपने आप पैदा नहीं होती।
जी।
बाबा साहब अंबेडकर ने उसका लॉजिकल जवाब दिया था।
मैंने तो आज तक कहीं नहीं पढ़ा, इतिहास की किसी किताब में नहीं पढ़ा, मंचों से जरूर पढ़ा, सुना कि भाई इस तरह का एक इतिहास रहा कि गले में हांडी और पीछे झाड़ू लगा दिया था। कहीं पे इतिहास की किताबों में इस चीज का जिक्र नहीं है। क्योंकि मैं ये कहता हूं कि अत्याचार सहना हमारा इतिहास नहीं रहा है। अगर तीन हजार साल से हम बिल्कुल मरे गिरे हैं तो लानत है हम पे। अगर अठारह सौ अठारह, ये वही समय है जब आप ये झाड़ू वाली कहानी सुनाते हैं जिसकी कोई सच्चाई नहीं है पूरे देश के अंदर। कोई बता दे अगर इस बात की सच हो। अरे कहीं नहीं थी, आप उदाहरण बताइए, रेफरेंस बताइए। मैं जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं इस बात को कि कहीं पे भी इसका उदाहरण नहीं मिलता है।
वीडियो पसंद आने पर कृपया लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें। धन्यवाद।